हेलो गाइस, आज की वीडियो में हम देखने वाले हैं आर c c floor drawing. हमारा building drawing का एक पार्ट है फ्लोर, ठीक है। पहला टॉपिक में मैंने आपको फाउंडेशन पढ़ाया था, नेक्स्ट टॉपिक है आपका फ्लोर, ठीक है। आज हम देखेंगे फ्लोर का ड्राइंग कैसे बनाते हैं, ठीक है। आपको जब एग्जाम में क्वेश्चन देगा तो सिंपल बोलेगा, वॉल की थिकनेस देगा और आपसे बोलेगा कि फ्लोर की ड्राइंग बनाइए, ठीक है। फ्लोर की ड्राइंग बनाने के लिए थिकनेस देगा, वॉल की थिकनेस 20 सेंटीमीटर, 30 सेंटीमीटर या 40 सेंटीमीटर कुछ भी दे सकता है, ठीक है। इसके अलावा आपको जितनी भी सारी डायमेंशंस हैं वो खुद लेनी होती हैं, ठीक है, अपने आप से एज्यूम करनी होती हैं। लेकिन उसमें भी एक कंडीशन है कि अगर बाई चांस क्वेश्चन में आपको दे देता है कि आपको ये स्पेसिफिकेशंस वैल्यू लेनी है तो आप उन वैल्यूज़ को लोगे, अदरवाइज जो चीज़ें मैं यहाँ पर बताने वाला हूँ आप उन्हीं स्टेप्स को फॉलो करोगे और उन्हीं डायमेंशन को फॉलो करोगे, ओके। देखिए आर c c floor drawing में वॉल की थिकनेस हमने लिया है यहाँ पे 30 सेंटीमीटर, ठीक है, 30 सेंटीमीटर मोटी दीवार है और उसके लिए हमको floor drawing बनाना है, ठीक है। यहाँ पर R F one ratio ten का रखेंगे हम, यानी स्केल होता है ये, ठीक है, इसको हम वन रेशियो टेन का रखने वाले हैं, ठीक है। तो यहाँ पर आप देखोगे 30 सेंटीमीटर की वॉल है, 30 सेंटीमीटर वॉल को आप जब ये आप डिवाइड करोगे, आर एफ हमारा 10 है, 10 से डिवाइड करोगे तो ये आ जाता है आपका 3, यानी 3 सेंटीमीटर, ठीक है। फर्स्टली हम क्या करेंगे, सबसे पहले हम अपना यहाँ पर वॉल बनाएंगे, ठीक है। तो वॉल बनाने के लिए आप सिंपल स्केल को एक जगह फिक्स करोगे, ठीक है, टाइट करके फिक्स कर लेना है एक जगह ताकि ये बार-बार हिलने ना पाए, ठीक है। सिंपल सबसे पहले हम सबसे पहले एक लाइन बनाएंगे यहाँ पर, ठीक है, करीब 5 सेंटीमीटर लेंथ का एक लाइन बनाएंगे, ठीक है। इसके बाद में आपको यहाँ पर दिखाना है अब हमको वॉल की थिकनेस, जो अभी हमने निकाला था 3 सेंटीमीटर देखिए आया था, तो उसको चौड़ाई को हमने 3 सेंटीमीटर रखना है इस वॉल को, ठीक है। यहाँ से इसकी मोटाई हमको दिखानी है 3 सेंटीमीटर, तो इस लाइन से 3 सेंटीमीटर की दूरी पर, ठीक है, हमारा दूसरी लाइन हो जाएगी, ठीक है। तो यहाँ से आप सेम दूसरी लाइन ड्रॉ करेंगे पहली वाली लाइन के जस्ट बराबर तक, ठीक है। ये हमारा वॉल है, ठीक है। यहाँ से आप वॉल जहाँ से हमने ऊपर स्टार्ट किया है वहाँ से आप वॉल पर कंटिन्यूटी का साइन लगा दोगे। यहाँ से हमारा वॉल का पार्ट हमने एंड करके दिखा दिया है, ठीक है। यहाँ से ऊपर पार्ट कुछ होगा लेकिन हम यहाँ से इसको एंड करके दिखा दे रहे हैं।
ठीक है, यहाँ से ऊपर वॉल का एंड कर दिया। ये है हमारी मेन वॉल। ठीक है, अब आप लोगों को एक चीज़ पता होगी, या आप जब हम फ्लोर बनाते हैं, ठीक है, फ्लोर जो बनता है हमारा, तो वो मेन वॉल जो होती है हमारी वॉल जो होती है, ठीक है, उसके नीचे की तरफ रहता है फाउंडेशन, यानी जो नींव होती है वहां की तरफ, ठीक है ना। तो क्या होता है, नीचे वाली जो हम वॉल बनाते हैं, ठीक है, फाउंडेशन की जो वॉल बनाते हैं वो मेन वॉल से थोड़ा मोटा रखते हैं। हमने स्प्रेड फुटिंग फाउंडेशन जब पढ़ा तो उसमें देखा था कि मेन वॉल से नीचे वॉल की चौड़ाई को थोड़ा ज़्यादा रखते हैं। सेम प्रोसेस हम यहाँ पर करेंगे। ठीक है, तो कितना ज़्यादा रखते हैं हम यहाँ पर, उसको कितना रियल में 50 सेंटीमीटर ज़्यादा रखते हैं, सॉरी 5 सेंटीमीटर ज़्यादा रखते हैं। तो 5 सेंटीमीटर को 10 से डिवाइड करोगे तो ये आ जाएगा 0.5 यानी 5 एम एम। ठीक है, तो यहाँ से वॉल को दोनों तरफ 5-5 एम एम हम एक्स्ट्रा कर देंगे। ठीक है, दोनों तरफ इसको 5-5 एम एम एक्स्ट्रा कर दिया। अब इस वॉल को कुछ नीचे तक लेकर आएंगे। ठीक है, आप इसको यहाँ से नीचे 5 या 6 सेंटीमीटर तक लेकर आना है। ठीक है, 5-6 सेंटीमीटर करीब लेकर आओगे नीचे। सेम लेंथ हम इधर भी रखेंगे और यहाँ पर भी हम कंटिन्यूटी का साइन दिखा देंगे इस तरह से। ठीक है, तो ये हो गया, ये वाला वॉल जो हमारी जो ज़्यादा थिकनेस वाली वॉल है, ये हमारा फाउंडेशन का पार्ट आ जाता है और यहाँ से ऊपर ये हमारा मेन वॉल का पार्ट आ जाता है। ठीक है, तो जहाँ पर हमारा फाउंडेशन एंड होती है और मेन वॉल स्टार्ट होती है वहाँ पर हम डालते हैं डीपीसी। ठीक है, डीपीसी की फुल फॉर्म होती है डैम्प प्रूफ कोर्स, यानी सील रोक रद्दा। ठीक है, उसको यहाँ पर हम डालते हैं, जिसकी थिकनेस हम कितनी रखते हैं। ठीक है, डीपीसी, डीपीसी की थिकनेस हम 2.5 सेंटीमीटर से 5 सेंटीमीटर तक रखते हैं। ठीक है, 2.5 सेंटीमीटर से 5 सेंटीमीटर तक। यहाँ पर हम इसको अगर 3 सेंटीमीटर मान के चल रहे हैं, 3 को 10 से डिवाइड करोगे तो आपका 0.3 आ जाएगा, सॉरी 0.3 यानी 3 एम एम। ठीक है, तो 3 एम एम यहाँ पर मोटा हम डीपीसी डालेंगे। डीपीसी हमारा मेन वॉल से नीचे की तरफ, जिधर हमारा फाउंडेशन है उधर की तरफ डाला जाता है। ठीक है, तो ये वाला पार्ट हो गया हमारा डीपीसी का। ठीक है, अब डीपीसी से इधर ये वॉल है, इधर की साइड हमारा अंदर की तरफ रूम वाला पार्ट है, तो जो भी हमारा फ्लोर बनेगा अंदर की तरफ हम इधर बनाकर दिखाते हैं। ठीक है, तो फ्लोर जो बनाते हैं हम सबसे पहले क्या करेंगे, यहाँ पर पहले देखिए, फ्लोर बनाने से पहले मैं आपको उसकी डायमेंशंस कुछ बता दूं। फ्लोर में जो हमारे कई लेयर्स में डाला जाता है, ठीक है। तो सबसे ऊपर जो लेयर होती है वो होती है हमारी फ्लोर फिनिशिंग, फ्लोर फिनिशिंग, ठीक है। ये हमारा टेन एम एम थिकनेस होती है इसकी, ठीक है, दस एम एम मोटा डाला जाता है। उसके बाद हम डालते हैं सी सी, ठीक है। सी सी बोलते हैं हम सीमेंट कंक्रीट, ठीक है। सीमेंट कंक्रीट की मोटाई हम रखते हैं टू पॉइंट फाइव सेंटीमीटर, ठीक है। उसके नीचे हमारी एक लेयर आती है एल सी यानी लाइम कंक्रीट की, ठीक है। इसकी हमारी थिकनेस रहती है सेवन पॉइंट फाइव सेंटीमीटर, ठीक है। इसके बाद आता है हमारा बोल्डर फिलिंग, ठीक है। बोल्डर फिलिंग वाला पार्ट होता है हमारा तीस सेंटीमीटर, ठीक है। उसके बाद का पार्ट होता है हमारा सैंड फिलिंग का, ठीक है। सैंड फिलिंग ये अपने आप से बाद में बच जाता है जितना भी होता है, ठीक है। सबसे पहले हम यहाँ से बनाएंगे, ठीक है। देखो यहाँ पर एक चीज़ समझने वाली है, सबसे पहले होती है हमारी प्लिंथ हाइट, ठीक है। प्लिंथ हाइट को आप लोग समझोगे। प्लिंथ हाइट हमारी वो हाइट होती है जो हमारा नॉर्मल होता है ग्राउंड लेवल। ग्राउंड लेवल क्या होता है, जो हमारा नॉर्मल ज़मीन है, ठीक है, नॉर्मल लेवल है, ज़मीन होती है, वो हमारा ग्राउंड लेवल कहलाता है, ठीक है। और वहाँ से जितनी ऊंचाई तक हम अपना फ्लोर बनाते हैं, ठीक है, उतनी ऊंचाई तक वो कहलाता है हमारा प्लिंथ की हाइट, ठीक है। जब हम घर बनाते हैं तो अपने फ्लोर को नॉर्मल ज़मीन से थोड़ा ऊंचा बनाते हैं, वही हाइट कहलाती है हमारी प्लिंथ हाइट, ठीक है। प्लिंथ हाइट हम पैंतालीस सेंटीमीटर से साठ सेंटीमीटर तक रखते हैं, ठीक है। यहाँ पर हम पैंतालीस सेंटीमीटर अगर प्लिंथ लेकर चलते हैं तो पैंतालीस सेंटीमीटर से आप डिवाइड करोगे, पैंतालीस को डिवाइड करोगे टेन से, फोर पॉइंट फाइव सेंटीमीटर आ जाएगा, फोर पॉइंट फाइव सेंटीमीटर, ठीक है। तो यानी यहाँ पर हमारा प्लिंथ लेवल कहाँ पर होगा, फ्लोर का एंड हमारा यहाँ पर होगा, ठीक है। तो यहाँ तो हमारा प्लिंथ है, तो यहाँ से सबसे पहले आप क्या करोगे, एक लाइन हमने यहाँ से इस तरह से दिखा दिया, ठीक है। ये हमारा प्लिंथ लेवल का लाइन हो जाएगा इधर तक, ठीक है ना। ये हो गया हम प्लिंथ लेवल। यहाँ से नीचे ग्राउंड लेवल 4.5 सेंटीमीटर अभी हम निकाला था, तो 4.5 सेंटीमीटर नीचे, ठीक है, इधर हमारा होगा ग्राउंड लेवल, ठीक है। यहाँ पर हम ग्राउंड लेवल का लाइन दिखा देंगे, ठीक है, इस तरह से, ठीक है। ग्राउंड लेवल साइन दिखाने के बाद आप यहाँ पर ठीक है, ये वाला पार्ट है हमारा 4.5 सेंटीमीटर और इतना हमारा यानी इत, इस पूरी थिकनेस में इतनी मोटाई जो होगी इस पूरे एरिया में हमारा कंक्रीट और लाइम कंक्रीट, सीमेंट कंक्रीट, ये सारी चीज़ें के अलग अलग पार्ट्स लेयर में आके पूरा फ्लोर वगैरह रहेगा। ठीक है, तो अब देखो फ्लोर में सबसे पहले ऊपर पार्ट बताया था मैंने क्या, फ्लोर फिनिशिंग, जिसकी मोटाई हम रखते हैं ten M M. Ten M M को आप डिवाइड करोगे टेन से तो ये आ जाएगा one point one, sorry one M M. ठीक है, तो वन एम एम आप थिकनेस यहाँ पर दिखाओगे, वन एम एम थिकनेस आप दिखाओगे तो ये बहुत छोटा होता है, वन एम एम आप सही से नहीं दिखा पाते, तो हम क्या करते हैं इसको डार्क लाइन से दिखा देते हैं यहाँ पर। ठीक है, इस तरह से इसको थोड़ा डार्क लाइन दिखा देंगे। ये हो गया हमारा यहाँ पर फ्लोर फिनिशिंग। ठीक है, इसके बाद है हमारा 2.5 सेंटीमीटर सीमेंट कंक्रीट यानी सीसी। तो 2.5 को आप डिवाइड करोगे 10 से तो 0.25 आ जाता है यानी ढाई एम एम। तो यहाँ से आप ढाई एम एम मोटा सीमेंट कंक्रीट हम डालेंगे तो अब उसको दिखा देंगे ऐसे 2.5 सेंटीमीटर थिकनेस लेकर हम दिखा देंगे यहाँ से सीमेंट कंक्रीट। ठीक है, उसके बाद हमारा 7.5 सेंटीमीटर का लाइम कंक्रीट होता है, 10 से डिवाइड किया 0.75 यानी साढ़े सात M M, seven point five M M, seven point five M M का यहाँ से अब थिकनेस लेंगे और ये दिखा देंगे हम। ठीक है, लाइम कंक्रीट वाला पार्ट। इसके बाद 30 सेंटीमीटर बोल्डर फिलिंग था हमारा, तो 30 सेंटीमीटर बोल्डर फिलिंग को आप 30 को डिवाइड करोगे 10 से तो 3 सेंटीमीटर आ जाएगा। 3 सेंटीमीटर अब आप ऊपर से लोगे और इस पार्ट में हमारा बोल्डर हो जाएगा। ठीक है, इस तरह से। ठीक है, ये हमारा बोल्डर वाला पार्ट हो जाएगा। अब देखिए यहाँ पर सभी लाइंस को हम यहाँ से क्या करेंगे, कंटिन्यूटी करके दिखा देंगे। तो पूरा एक लाइन लेंगे, बीच में थोड़ा गैप छोड़ते हुए वही आप एमडी की सहायता से इसको बनाओगे सही से। ठीक है, इस तरह से हम कंटिन्यूटी का साइन लगा देंगे और ये जो लाइंस हैं इनको इस तक मिला देंगे। ठीक है, परफेक्टली। ठीक है, इस तरह से ये हो गया हमारा। अब यहाँ पर हम इनको साइन वगैरह दिखाने हैं। ठीक है, साइंस दिखाने के लिए देखिए क्या करेंगे, ये पार्ट हमारा है ऊपर फ्लोर फिनिशिंग जो दिखाई थी हमने, ये तो डार्क लाइन आती है हमारी। ठीक है, तो ये तो ऑलरेडी हम कंप्लीट कर चुके हैं। ठीक है, इसके बाद नीचे था हमारा सीमेंट कंक्रीट। कंक्रीट वाला पार्ट है, तो आप जानते हो कंक्रीट में क्या होता है, ट्रायंगल्स और डॉट लाइन से दिखाते हैं। तो यहाँ से सीमेंट कंक्रीट वाला और लाइम कंक्रीट वाला, इस सारे पार्ट्स में हम क्या करेंगे, छोटे छोटे ट्रायंगल्स बनाएंगे और उनके बीच में डॉट वाला फिलिंग दिखा देंगे।
एलसी और सीसी दोनों पार्ट में यही सेम काम आएगा हमारा, ठीक है। ये आप बहुत ज़्यादा हमको भरना भी नहीं है, ये एकदम और लगने लगता है और बहुत ज़्यादा कम भी नहीं करना, ये इसका रेंज हमको थोड़ा मीडियम रखना पड़ता है, ठीक है, साइंस को एकदम नॉर्मल रूप से दिखाने के लिए। ये हमारा बोल्डर वाला पार्ट है। बोल्डर होता है देखिए हमारे मोटे मोटे जो पत्थर होते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले फ्लोर में हम पत्थर ही तो डालते हैं ना, तो पत्थर जो डालेंगे उनको हम यहाँ से इस तरह से मोटा मोटा पत्थर वाला पार्ट हम इस तरह से दिखा देते हैं, लगभग सेम साइज के और बराबर तक इस तरह से, ठीक है। सेम साइज नहीं होता है वैसे तो हम फ्लोर में अगर देखें प्रैक्टिकली रूप से, लेकिन यहाँ पर हम दिखाने के लिए, शो करने के लिए इसी तरह से सेम सेम बना देते हैं, ठीक है। उसके बाद जो हमारा ये पार्ट बचा हुआ है इसमें हम क्या करते हैं, डॉट वाला पार्ट दिखा देते हैं, यानी जो हमारा खाली बचता है बोल्डर डालने के बाद जो जगह बचती है उनके बीच में पोर्स बचती है यानी, ठीक है, उनमें हम क्या करते हैं सैंड भर देते हैं, खाली एरिया स्पेस ना रहे उस वजह से। और उस पर क्या होता है, इसको सैंड भरने से स्टेबिलिटी मिलती है और स्ट्रेंथ भी मिलती है, ठीक है। इस तरह से कर देंगे। बाकी ये नीचे वाला पार्ट बचा है आपका सैंड वाला, ठीक है, सैंड फिलिंग का पार्ट है, तो इसमें सिंपल डॉट डॉट वाला पार्ट आ जाएगा, यहाँ से पूरा सैंड फिलिंग, ये इस तरह से सिंपल आप सैंड फिलिंग दिखा देंगे, ठीक है। ये कंप्लीट हो जाता है। इसके बाद देखिए ये था हमारा डीपीसी। डीपीसी जो डाला जाता है हमारा, ये कंक्रीट की लेयर ही होती है एक वॉल पे। आपने नॉर्मली देखा होगा कि जब हमारा घर बनता है, फाउंडेशन बनने के बाद तो दीवार पे डीपीसी डाली जाती है, कंक्रीट की डाली जाती है, ठीक है। उसी में केमिकल्स मिलाते हैं जिससे कि ऊपर सीलन ना आए। तो ये भी कंक्रीट वाला पार्ट है, तो इसमें भी कंक्रीट का साइन दिखा देंगे हम, सिंपल ट्रायंगल और डॉट डॉट से, ठीक है। ये हमारा मेजनरी वॉल है, मेजनरी वॉल का साइन हमारा 45 के एंगल पर, ठीक है, लाइन से शो करते हैं, ठीक है, डबल लाइन, उसके बाद फिर गैप और फिर से डबल लाइन। जितना हमारा मेजनरी वॉल वाला पार्ट है उसमें सभी में हम इस साइन को दिखा देंगे यहाँ से। और जहाँ ये हमारा डीपीसी वाला पार्ट है, इस पार्ट को हम यहाँ पर खाली छोड़ देंगे, इसमें नहीं करना है ये, ठीक है, इस तरह से आगे।
इस तरह से हमारा ये पार्ट हो जाता है, ठीक है। इसके बाद हमारा इसका डायमेंशन और नेमिंग वाला काम रह जाता है, ठीक है। इस तरह से हम इसका डायमेंशन और नेम वगैरह ये करके दिखा देंगे, ठीक है। देखिए यहाँ से सबसे पहले हमने दिखाया है ऊपर वॉल की थिकनेस दिखाएंगे 30 सेंटीमीटर यहाँ पर दिखा देंगे, ठीक है। नीचे हमारा 5-5 सेंटीमीटर हमने यहाँ से बढ़ाया था तो ये 40 सेंटीमीटर नीचे हो जाएगा, ठीक है। यहाँ से हमने दिखा दिया ग्राउंड लेवल और यहाँ से प्लिंथ लेवल। ग्राउंड लेवल पर हम ग्राउंड लेवल वाले साइन बना देंगे, ठीक है। यहाँ से हम इसकी हाइट दिखा देंगे 45 सेंटीमीटर, ठीक है। इन हम सभी पार्ट्स को यहाँ पर हमारा वॉल हो गया। यहाँ से दिखा देंगे floor finishing, C C, L C और ये बोल्डर फिलिंग। नीचे यहाँ से हम दिखा देंगे सैंड फिलिंग, ठीक है। साथ में मैंने जो इनकी डायमेंशंस लिखवाई हैं, ठीक है, ये था floor finishing ten M M, वो भी लिख देंगे, C C two point five centimetre, L C seven seven point five centimetre, boulder filling तीस सेंटीमीटर और बाकी ये सैंड फिलिंग गैप वाला अपने आप बचता है। अच्छा, कुछ डाउट बच्चों को ये होता है सैंड फिलिंग का साइज़ क्या रहेगा। देखिए हमने यहाँ से जब प्लिंथ लिया था 45 सेंटीमीटर लिया था, 10 से डिवाइड किया था तो 4.5 सेंटीमीटर आया था। यहाँ से हमारे यहाँ से थिकनेस आई थी पूरी 4.5 सेंटीमीटर, ठीक है। तो क्या होता है जब हम यहाँ से फ्लोर फिनिशिंग करेंगे, सी सी करेंगे, एल सी करेंगे और बोल्डर फिलिंग करेंगे, उसके बाद में ये जो गैप बचता है सैंड फिलिंग वाला, ये अपने आप से बच जाता है, ठीक है। इसका कोई परफेक्ट साइज नहीं होता, ठीक है। तो इसके बारे में आप कंफ्यूज ना होंगे। और प्रैक्टिकली रूप से सोचोगे, सबसे पहले हम क्या करते हैं, जब फ्लोर बनाते हैं सबसे पहले नीचे भाई हमारा जो नीचे सरफेस होगी, ऐसा तो है नहीं एकदम पहले से सही पड़ी होगी, अनइवन होगी, गड्ढे वगैरह होंगे, थोड़ा ऊंचा नीचा होगा। उसको एकसार करने के लिए सबसे पहले हम मिट्टी डालते हैं, वो वाला हर चीज़ कहलाती है हमारी सैंड फिलिंग, ठीक है। मिट्टी डाल के उसको एकदम प्लेन कर देते हैं सरफेस को। उसके बाद क्या करते हैं, हम उसमें पत्थर डालते हैं मोटे मोटे, ठीक है। वो वाला पार्ट होता है हमारा बोल्डर फिलिंग वाला, ठीक है। पत्थर डालने के बाद उसकी कुछ कुटाई वगैरह कर देते हैं, वो थोड़ा सॉलिड हो जाता है। उसके बाद क्या होता है, हम नॉर्मल रूप से एक लाइम कंक्रीट के लिए डालते हैं, मोटा कंक्रीट वाला, ठीक है। उसके बाद ये बोल्डर फिल्म के ऊपर जो हमारे यहाँ अनइवन सरफेस बन जाती है उसको हम कवर कर देते हैं। उसके बाद हमारा सीसी वाला पार्ट आता है और उसके बाद हम टेन एम एम फ्लोर फिनिशिंग करते हैं। इस टेन एम एम जो फ्लोर फिनिशिंग है इसमें हम टाइल्स भी लगा सकते हैं, टेरेजो फ्लोर भी हो सकता है, कुछ भी हो सकता है। यहाँ पर हम इसको सिंपल ऐसे ही दिखाते हैं, कुछ अलग से नहीं करते, ठीक है। तो ये हो जाता है आपका R C C floor drawing complete, ठीक है। इसके बारे में अगर कुछ डाउट हो तो आप कमेंट करके मेरे से पूछ सकते हो, ठीक है, ओके। और अगर वीडियो अच्छी लगे आपको, मेरे पढ़ाने का तरीका थोड़ा अच्छा लगे, समझ में आए, तो आगे की वीडियोस के लिए मुझे कमेंट में ज़रूर बताएं और चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर भी करें। Thank you.